नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई कि केंद्रीय कर्मचारियों की धमाकेदार होगी दिवाली, सैलरी के साथ मिलेगा बावन हजार नौ सौ सत्रह रुपये का डीए एरियर। तो दोस्तों हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितने भी न्यूज आते हैं उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच सके। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारियों को दिवाली से पहले सरकार ने तोहफा दिया है। डीए के साथ एरियर का पैसा भी अक्टूबर सैलरी में मिलेगा। इससे दिवाली पर अच्छा खासा पैसा मिलेगा। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए दिवाली 2021 धमाकेदार रहेगी। अक्टूबर में तीन फीसदी बढ़ाने का ऐलान जो डीए का किया था उसका भुगतान अक्टूबर सैलरी में उन्हें इकतीस प्रतिशत की दर से महंगाई भत्ता मिलेगा। लेकिन इसमें खास बात यह है कि एक जुलाई से ही लागू किया जाएगा। मतलब केंद्रीय कर्मचारियों की जुलाई 2021 से ही इकतीस फीसदी की दर से पैसा मिलेगा। अक्टूबर की सैलरी में उन्हें पूरा भुगतान कर दिया जाएगा। केंद्रीय कर्मचारी को जुलाई, अगस्त, सितंबर का भी एरियर मिलेगा। केंद्रीय कर्मचारियों को अक्टूबर की सैलरी में पूरा भुगतान कर दिया जाएगा। मतलब दिवाली से पहले उन्हें सारा पैसा मिल जाएगा। कैबिनेट ने पिछले हफ्ते ही महंगाई भत्ते के तीन प्रतिशत बढ़ाने की मंजूरी दी थी, तो जुलाई 2021 के महंगाई भत्ता बढ़ने के साथ एरियर भी मिलेगा। केंद्रीय कर्मचारी को इकतीस प्रतिशत डीए के साथ एरियर का भी पेमेंट दे दिया जाएगा। केंद्रीय कर्मचारी की बेसिक सैलरी अठारह हजार रुपये से छप्पन हजार नौ सौ रुपये के बीच होती है। अगर इकतीस प्रतिशत के नए महंगाई भत्ते की अधिकतम बेसिक सैलरी छप्पन हजार नौ सौ रुपये पर कैलकुलेट की जाएगी तो सत्रह हजार छः सौ उनतालीस रुपये महीना का डीए बनता है। तो वही अभी तक भुगतान किया गया है तो वो अट्ठाईस फीसदी की दर से पंद्रह हजार नौ सौ बत्तीस रुपये महीना किया गया है। मतलब कर्मचारियों के डीए में कुल सत्रह सौ सात रुपये महंगाई भत्ता बढ़ा है। सालाना आधार पर अगर यह इजाफा देखते हैं तो बीस हजार चार सौ चौरासी रुपये का होगा और अक्टूबर महीने में तीन महीने का एरियर मिलना है। तो ऐसे में अगर कैलकुलेट किया जाए तो एक कर्मचारी की बावन हजार नौ सौ सत्रह रुपये एरियर के भी आएंगे। अक्टूबर महीने में का बढ़ा हुआ डीए मिलने पर यह रकम सत्तर हजार पाँच सौ छप्पन रुपये हो जाएगी। अगर हम अठारह हजार रुपये की न्यूनतम बेसिक सैलरी पर एरियर की कैलकुलेशन करते हैं तो अभी कर्मचारियों को पाँच हज़ार तीस रुपये डीए मिल रहा है, जो अट्ठाईस फीसदी डीए के हिसाब से है। अब उन्हें तीन फीसदी और जोड़ दिया जाए तो पाँच हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपये होगा। मतलब कर्मचारियों की सैलरी में पाँच सौ चालीस रुपये का इजाफा होगा। तीन महीने के एरियर का पैसा करीब एक हज़ार छः सौ बीस रुपये आएगा। ऐसे में दूसरे सैलरी ब्रेकअप पर डीए एरियर का कैलकुलेशन होगा। दिवाली से पहले सैंतालीस लाख से ज़्यादा कर्मचारी और अड़सठ पॉइंट छः दो लाख पेंशन भोगियों को फायदा मिलेगा। कर्मचारी का महंगाई भत्ता और महंगाई राहत से सरकारी खजाने पर हर साल नौ हज़ार चार सौ अठासी दशमलव सात जीरो करोड़ रुपए का खर्च होगा। देश में महंगाई के असर को कम करने के लिए सरकार अपने कर्मचारी को महंगाई भत्ता देती है, उसे साल में दो बार बढ़ाया जाता है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।